नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस एपिसोड में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे गले की सूजन से राहत दिलाएंगे हमारे ये घरेलू उपचार। दोस्तों, कई बार हमें गर्दन में सूजन और दर्द से परेशानी होने लगती है। इसके कई कारण हो सकते हैं। आमतौर पर यह संक्रमण के कारण होता है, जिससे गले में मौजूद लिंफ नोड्स में सूजन आ जाती है और दर्द होने लगता है। लिंफ नोड्स में होने वाले इस दर्द और सूजन को कुछ आसान घरेलू नुस्खों द्वारा घर पर ही ठीक किया जा सकता है। दोस्तों, गर्म पानी से सिकाई। लिंफ नोड्स में सूजन कम करने के लिए गर्म पानी से सिकाई करें। जब गर्म तापमान का संपर्क शरीर के दूसरे अंगों से होता है, तब शरीर का रक्त संचार बढ़ जाता है और सूजन कम हो जाती है। इसके लिए पानी को गर्म कीजिए और उसमें एक साफ कपड़े को भिगोकर सूजन वाली जगह पर पाँच से दस मिनट के लिए रखें। जब तक सूजन खत्म ना हो जाए, इस प्रक्रिया को दिन में कई बार दोहराएं। गर्म पानी से सूजन वाली जगह की सफाई भी कर सकते हैं। नमक पानी से गरारा। गले में या जबड़े में पाई जाने वाली लिम्फ नोड में सूजन है तो नमक पानी का गरारा करने से जल्दी ही आराम मिलता है। नमक और पानी लिम्फ नोड की सूजन को कम कर देते हैं। इसके लिए एक कप पानी को हल्का गर्म कर लीजिए, उसमें आधा चम्मच नमक मिला लीजिए, फिर इस पानी से गरारा कीजिए। सूजन कम होने तक दिन में कई बार इस प्रक्रिया को दोहराएं। लहसुन भी है फायदेमंद। दोस्तों, लहसुन में एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं, जो किसी भी तरह के संक्रमण को आसानी से दूर करते हैं। इसके लिए लहसुन की दो या तीन कलियों का सेवन कीजिए। खाने में भी लहसुन का प्रयोग कीजिए। अगर समस्या ज़्यादा गंभीर है तो लहसुन के तेल से दिन में दो या तीन बार मालिश करें। इससे आपको जल्द ही आराम मिलेगा। सेब का सिरका। दोस्तों, सेब का सिरका लिम्फ नोड की सूजन को कम करने के लिए बहुत ही प्रभावशाली माना जाता है। यह शरीर के पीएच लेवल को बढ़ा देता है, जिससे शरीर की प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ जाती है। साथ ही इसमें मौजूद एंटीबैक्टीरियल गुण संक्रमण से भी बचाते हैं। इसके लिए सेब के सिरके को बराबर मात्रा में पानी में मिलाकर एक कपड़े को इसमें भिगोकर सूजन वाली जगह पर लगाएं। इसे दिन में दो बार प्रयोग करें। इसके अलावा एक चम्मच सेब का सिरका एक चम्मच शहद को पानी में मिलाकर सेवन करने से भी आपको काफ़ी आराम मिलेगा। दोस्तों, यदि यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो इसे अपने दोस्तों में शेयर करें ताकि वह भी इस जानकारी का लाभ उठा सकें। दोस्तों, आज के एपिसोड में बस इतना ही। नेक्स्ट एपिसोड में फिर मुलाकात होगी एक नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।